नमस्कार, मैं हूं अविनाश पांडे और आप देख रहे हैं NEWSONE11। इंसेफेलाइटिस यानी कि chamki bukhar का कहर बिहार में कम होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। आज फिर से तीन बच्चों की मौत हुई है। आपको बता दें कि इस बीच अब ये मामला सुप्रीम कोर्ट भी पहुंच गया है। वो मामला हम बताएंगे। आपको बता दें उससे पहले इस पर बिहार में भी परिवाद दायर की गई थी और मानवाधिकार ने भी इसको संज्ञान में लिया है, लेकिन फिर भी बच्चों की मौत का सिलसिला रुकने का नाम नहीं ले रहा है। सुप्रीम कोर्ट में दरअसल इस बीच एक जनहित याचिका दाखिल की गई है और जनहित याचिका में केंद्र और बिहार राज्य को 500 आईसीयू की व्यवस्था करने के निर्देश दिए गए हैं। इस तरीके से आप समझिए कि आखिर chamki bukhar में हो क्या रहा है, आखिर सरकार कर क्या रही है कि लोग अब जनहित याचिका भी डालने लगे हैं। इस तरह से आपको बता दें कि इस व्यवस्था में निर्देश देने के साथ साथ जो इंसेफेलाइटिस है उसके प्रकोप से निपटने के लिए आवश्यक चिकित्सा पेशेवरों की संख्या भी बढ़ाने की मांग की गई है। यह जनहित याचिका जो वकील मनोहर प्रताप और सनप्रीत सिंह अजमानी ने सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की है। सुप्रीम कोर्ट में दलील दाखिल जो जनहित याचिका है उसमें मुजफ्फरपुर में भेजे जाने वाले 100 मोबाइल आईसीयू की भी व्यवस्था करने की बात कही गई है। और आपको बता दें कि यहाँ मेडिकल बोर्ड को भी स्थापित करने की मांग की गई है। अब सुप्रीम कोर्ट से मांग की जा रही है कि आप इस बीच में हस्तक्षेप करें और इसमें ऑर्डर पारित करें, इसमें आदेश दें, जिसके बाद इस पर कार्रवाई हो। क्योंकि लोग ये कह रहे हैं या फिर जिनके बच्चे मर रहे हैं या फिर जिस तरीके से एस के एम सी एच का जो हालात है, जिस तरीके से उसको देखकर तो यही लगता है कि अब अगर बड़े कोई कोर्ट ऑर्डर ना दे तब तक वहाँ पर शायद व्यवस्थाएं न हो। आपको बता दें कि इससे पहले भी सोमवार को राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने बिहार के मुजफ्फरपुर जिले में हो रही बच्चों की मौत पर यहां पर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय और बिहार सरकार को नोटिस भेजा और बिहार में एंसेफेलाइटिस से जो मौत हो रही है, जो कि लगभग आंकड़ा 130 के पार पहुंच चुका है, बताया जा रहा है कि 138 बच्चों की मौत हो गई है। इस बीच मानवाधिकार ने सोमवार को ही एक नोटिस जारी किया था और उस नोटिस में बताया था कि डॉक्टरों की हालात के कारण या हड़ताल के भी कारण यहाँ पर व्यवस्थाएं खराब हो रही थी और उसके बाद अगर वरिष्ठ अधिकारी जो मानवाधिकार के हैं उनकी माने तो मुजफ्फरपुर जिले में पिछले कुछ दिनों में एंसेफेलाइटिस से मरने वाले बच्चों की संख्या में काफ़ी बढ़ोतरी हुई है और इसको वो स्वतः ही संज्ञान में लिए हुए है। और मानवाधिकार आयोग का जो बयान आया था उसमें बताया गया था कि केंद्रीय स्वास्थ्य एवं कल्याण मंत्रालय के सचिव और बिहार के मुख्य सचिव को नोटिस जारी कर विस्तृत रिपोर्ट मांगी गई है। इस गंभीर स्थिति से निपटने के लिए जापानी इंसेफेलाइटिस या फिर वायरस या फिर आपको बता दें कि ए ई एस, इस तरीके से इसको जो इस पर जो रोकथाम होना चाहिए, इस पर जो नियंत्रण होना चाहिए, इसको एक राष्ट्रीय कार्यक्रम को लागू करने की स्थिति में भी रिपोर्ट मांगी गई है। बयान में आगे कहा गया है कि आयोग अस्पताल में भर्ती बच्चों को दी जाने वाली चिकित्सा और पीड़ित परिवारों को राज्य सरकार की तरफ से दी जाने वाली राहत और पुनर्वास की स्थिति के बारे में भी जानना चाहता है। राष्ट्रीय मानवाधिकार अब उसने भी संज्ञान लिया है। सोमवार को नोटिस किया था उसने और उसने जानने की मांग की है कि आखिर चल क्या रहा है बिहार में, जो इतनी मौतें लगातार हो रही हैं उस पर रोकथाम नहीं हो रहा। उससे पहले आपको बता दें कि मुजफ्फरपुर और उसके आसपास के जो इलाके से बच्चों के मरने की खबरें इतनी आ रही हैं, मुजफ्फरपुर का एसकेएमसीएच जहां इतने बच्चे मौत के काल में चले गए, मौत के मुंह में समा गए, इस पर परिवारवाद यहाँ पर दायर किया गया है, शिकायत भी की गई है और ये शिकायत की गई है एक सामाजिक कार्यकर्ता के द्वारा और जिसने तमन्ना हाशमी की तरफ से हमने आपको पहले भी बताया था, लेकिन हम इसलिए बता रहे हैं कि अब ये सुप्रीम कोर्ट, राष्ट्रीय मानवाधिकार और इस बात मुजफ्फरपुर सीजीएम कोर्ट में ये दाखिल किया गया है। इस तरीके से शिकायत की गई है और बताया ये गया है कि जागरूकता अभियान चलाने की वजह से, मतलब जागरूकता अभियान उस तरीके से नहीं चलाया गया जिसकी वजह से लोगों की मौत हो रही है और इसमें लापरवाही बरती गई है। और लापरवाही बरतने को लेकर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन के साथ साथ सूबे के स्वास्थ्य मंत्री mangal pandey के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई गई है। अब कोर्ट ही, लोगों को ये लगता है कि अब कोर्ट ही एकमात्र सहारा है जहां से ऐसे बीमारियों की रोकथाम पर नियंत्रण किया जा सकता है, ऐसे बीमारियों की रोकथाम के लिए कोई भी यहाँ पर सुचारू कदम उठाए जा सकते हैं, क्योंकि लोगों को लगता है कि अब सरकार वाकई में काम कर नहीं कर रही है। और देखने को भी यही मिल रहा है जहां सूबे के मुखिया खुद इतने दिनों के बाद और इतने बच्चों के मरने के बाद एसकेएमसीएच जाते हैं और उसके बाद फिर हालात वही हैं, आज भी बच्चों की मौत वैसे ही हो रही है। स्वास्थ्य मंत्री की तो क्या कहें, एक स्वास्थ्य मंत्री प्रेस कॉन्फ्रेंस में सोते नजर आए, मंथन कर रहे थे, उनका कहना था। और उसके बाद दूसरे अगर बिहार के सूबे के स्वास्थ्य मंत्री की बात करें तो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और उस बीच भारत पाकिस्तान का स्कोर जानना उनके लिए ज़्यादा ज़रूरी लग रहा था और प्रेस कॉन्फ्रेंस के बीच में ही वो स्कोर भी पूछ रहे थे। समझ सकते हैं आप कि यहाँ पर किस तरीके से स्वास्थ्य की जो सुविधाएं होनी चाहिए वो चल रही हैं या फिर कितनी सुचारू ढंग से वहाँ पर काम हो रहा है। आप देख रहे हैं NEWSONE11 और मैं हूं आपके साथ अविनाश पांडे। ऐसे ही तमाम बड़ी खबरें हम आप तक पहुंचाते रहते हैं और इसलिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe करें, आप हमें फेसबुक पर Like कर सकते हैं, साथ ही साथ आप हमारे एंड्रॉयड लाइव टीवी ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और वहां सीधे हमारे बुलेटिन्स और प्रोग्राम्स को देख सकते हैं। लेकिन फिलहाल इतना ही, नमस्कार।
NEWSONE11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।